मिस्टर फैजल मैं ये कहूंगा कि सबसे पहले तो भारती जंता पालिटी की और से में उनका अभिनंदन करता हूँ कि वह इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में आ रहे हैं तो कि यह लोक्तांत्रिक देश है और हमारी आत्रा लोक्तांत्रिक विवस्था में है हमारे से उनका अमत भ लिखे हैं मुझे आप एक शाथी कि यह व्यक्ति आएंगे तो कुछ देश को लाब होगा प्रांत को लाब होगा परन्तु आज की जो उनकी प्रेस कांफरेंस सुनी मुझे कुछ हद तक संशाय है और संशाय होने के करणा में आपको बताना चाहूंगा तो उन्होंने दो- ने वो इंस्पार है आप समझी रहा हो मैं समझ रहा हूं देखि esti में जो बोलना जाता है उर जो इकता है वहोता नहीं मेसेज बोला को जाता है मैसेज किसी और को दीगा जाता है तो जो प्रो-पकिस्टानी एलिमेंट्स घाटीमें बेचे हैं उनको भी उन्होंने मेसेज तो यह वहीं नहीं नहीं रुपता है कि अंजो किया contexts में को जो जिहाद की बात करते हैं स्वार शाली की जो बात करते हैं और हुरियत के उपर भी कहीं irrelevant कहीं ने soft line ली दूसरा उन्होंने जो किया अगर वो कह देते हैं कि व sheep जी जी से भी प्रभावित हैं तो आप फिर कसीदे पढ़ रहे होते हैं उनके नाम के इस वक्ति कि विश्टेशन जो होता है जो कहां उसी पर किया जाएगा ना भी जो आपने हैपोथर्टिकल बात क्यों कर रहे हैं इसमें उमर अपनुला साथ की उन्होंने तारीफ करी तो पॉलिटिकल एनलिस्ट भी बात करूं में तो मुझे लगता है कि ही इस प्लेइंगे जबी टीम और नेश्टल कॉनफेंस वो मुझसे पहले जो ब्यूरोक्रेट ने कहां एक्स ब्यूरोक्रेट सापने की घर कैसे चलाएंगे फंडिंग कहां से लाएंगे को कोई भी पॉल का एमिन केजी तो आ में एक्सवाल एक्सक्राबा जरुटूचरेट में से लाएंगे मुझसे लाओ स्वुल्डेंस पहलेंस से एंदाउयस कोईसे बात करूछचरे लैवे भीम सारियोड विंक्यूरों से बीर मुझसे का एक्स बाता है को एक्सिंगे इस जुग 무대